नमो नमा मैं एकता जैन और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही special person से मैं आप से इस language में इसलिए बात करी हूँ ताकि आप majority लोगों पे पहुँचे और जो generation alpha है उन तक भी हमारी बात पहुँच सके गुरुजी हम यह जानते हैं कि generation alpha मतलब हम तो millennial में आते हैं उसके बा हम इस तरह की कोशिश में लगे हैं हमकी उनको रूट याद दिलाएं ताकि जितना जादा वो रूट रहेंगे उतना जादा ओपर जा सकेंगे यह मेरा मानना है तो सबसे पहले गुरुजी यह बताईए कि आपको जो यह आत्मसाध हुआ या आपको लगा कि मैं इतना आध तो हम आपसी एक बात बोलें कि आप मुझे मीठा समझाईए तो आप प्रयास करेंगे मुझे समझाने का आप बोलेंगी चिनी जैसे होता है मैंने खाया ही नी आप बोलेंगी गन्ने जैसा होता है मैंने खाया ही नी तो आप जब मुझे एक पीस मीठा उठा के दे देंगी वह खालूँगा, तो अगर एकस्प्लेइन करने जाऊंगा जूटा होगा, क्योंकि वह एहसास और महसूस है वह एहसास महसूस उसी प्रकार से, जैसे माँ बनने के बाद उस माँ मरने के बाद भी उस बच्चे को हिर्दे से लगा के और उस बच्चे कान फूखती है ना तो बच्चा भी समझ जाता है कि सई जगा पहुच गया और मा का भी हिर्द अइसांत हो जाता है अगर इसको किसी तरह से एक्स्प्लेइन किया जाये तो क्या होगा वो किसी बहुत अच्छे कभी ने दोस्त पंक्ति लिखिये है आपको बड़ा अच्छा लगेगा यह माना कि किस्मत में लिखे फैसले बदला नहीं करते हैं यह माना कि किस्मत में लिखे फैसले बदला नहीं करते हैं लेकिन आप फैसले तो हो सकता है किस्मत ही बदल जाए तो मै मैं आपको इस सुन्दर सी बात कहना चाहता हूँ अगर मैं फैसला लिया होता है कि मैं आध्यात्मिक बनूंगा यह बनूंगा तो साइध में जिन्दिगी में कुछ नहीं बन पाता है क्योंकि मेरे जीवन का लग्छ था कि मैं बहुत बड़ा इंदस्ट्रिस हो सकता हूँ ब द्रिष्eln केवल पांच लोगों के साथ थे उनका कोई बाल वाका नहीं कर पाँ लेकिन वह सौहाजार要क開始 लोगों को वही धर असाय कर दिये हो अपने धर्म को इस्थापित कर दिया तो मेरा आपसे केंगाना है कि ऐस higher कुर्मों से अपने क्रिया से बने ये alpha और जी और और मीरा रैदास रहीम कबीर की तरह एक पूर्ण जगह पे बैढ़ जाए अहिल्या भाई होलकर की तरह आपकी प्रतिमा कासी विश्वनात में स्थापित हो और आप प्रधान मंत्री के मुख में इस तरह हो कि इंदोर पहुंचने के बाद पहले अहिल्या भाई होलकर का नाम प्रधान मंत्री नरेंदर दामुदर दास मोदी जी ने भारत माता की जय भी सिखा दिया और जिए स्री राम बोलना भी सिखा दिया और माक करना जिसको तकलीफ होती है अपने घर बेठे एक दिन बोलना ही पड़ेगा बोलना ही पड़ेगा, अफकोर्स, जब हम बात करते सनातन की और हम चाहते हैं की, जैसे की हमने कई बार सुनाया की सनातन यह है, सनातन वह है, सनातन जहां तक मुझे लगता है, हर जगह है, की स्टार्ट, ज्षिकल, जो अने हम आरे से अपटांशनी, मुझे बात की सनातन, हमने हैं जिसे आलू को सनातन है Gregoryield, Craig jakieśhos, जो चलता है, पर सहरी है , सब नहीं है उसको बदल के दो दिखा देँं किसी पंथ में इतनी ताकत है तुस और इसे पेकार से सनातन की पत्त ही है इसलिए don't worry be happy बहुत ही clear है बहुत ही आनन्द है तो हम यह हमारे दर्शकों को बताईए कि भागवत क्या है जैसे आप जैन साब मेरे पास आई में तो आपने अपना पूरा नाम लिया और जैन कहके संबोधन किया लेकिन मैं अगर मुस्कुरा के जैसे भगवान नारायन से ब्रह्मा, ब्रह्मा से बसित, बसित से सक्ती, सक्ती से परासर, परासर से भगवान ब्यास, भगवान ब्यास से सुख्देव, भगवान ब्यास से कौरोपांडो बिदू हम आगे महाबारत तक लेकिन किसी और पंत वाले से बोली है महाराज कहां स जब रूर्ण है, कि हवाओं में आये हवाओं चलेगे, तो इसका एक छोटा से ग्जाम्पल देता हूं, हाथ ने पैर से कहा, हाथ ने पैर से कहा, उसमें गरवड था तो आप दो वार देखने नहीं, हाथ ने पैर से कहा, कि भड़िया, तुम्हें सब चूते हैं, हमें कोई नहीं चूता है, क्यों? तो पैर ने मुस्कुरा के उत्तर दिया, भाई साब, मैं जमीन से जुड़ा रहता हूं, सनातन से जुड़ा रहता हूं, इसलिए मुझे चूते हैं, आप हवा में रहता हूं, इसलिए आपको कोई नहीं चूता है, तो यह जो अलफा बीटा गामा अलए हवा में, अब आप आते हैं भागवत में, भागवत उसी पैर के, उसी अस्थान के, उसी भूमी के, उसी जमीन की तरह है, जो बसैंदर है, मैं पैर से उनका एक्जाम्पल दे करके कोई उनका आवर नहीं चां़, मैं कहह रहा हूं कि बस्मतलब भागवत सबसे पवित्र दुनिया का सबसे महान ग्रंत महान ग्रंत कैसा है कहा उस प्रकार से जैसे शरीर के किसी भी अंग में एक भी परिशानी आ जाए तो अधूरा लगता है ऐसे ही सनातन को अगर जानना है तो पूर्ण जानने के लिए स्रीमत भागवत महापुरान को पढ़िए उसमें बेद है, बेदानत है, उपनिसत है, गीता है, बागवत है, राम है, कृष्ण है, नारायन है, आग्रियू है, बरा है, कच्छप है, सारे अवतारों के साथ साथ सभी पंद धर्मों के बारे में बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है कि कैसे राम जी थे, कैसे कृ इन सब विस्वियों को जो विस्तार किया है, जो आप अपने बच्चे को ग्रोइंग करने के लिए आप चाहते हो आपका बच्चा ग्रोव करें, डेबलब करें, आपका बच्चा चाहते हो इंटरलेक्श्वल बिले, आपका बच्चा साइंटिस्ट बने, आपका बच्चा ब इतनी बड़ी बुक है आप कैसे समझेंगे तो इतनी मोटी बुक विवेका नंजी ने का आप चाय लेकर आई तब तक मैं देखता हूँ उन्होंने उठाया ऐसे किया और रख दिया और बोल दिया फिलोस्पर को आपके बुक में बहुत खास बाते नहीं तो फिलोस्पर बुला आपने पढ़ लिया इतनी देर में पढ़ लिए तो पढ़ लिका आप कोई भी पेच खोल लीजे जैसे उन्होंने पेच खोला तो आप 272 नंबर का पेच खोले है और इसमें यह लिखा हुआ है और इसमें जो यह तब तो है यह बिलकुल ठीक नहीं है जब यह का तो फिलोस्पर घुट ने बैढ़ गया का आप इतनी जल्दी इतनी बुक पढ़ लिया कैसे का इसलिए मेरा नाम विवेकानन्द है विवेकों में जो आनन देते हैं इसलिए मेरा नाम विवेकानन्द ऐसे ही भागवत को है अगर भागवत समझना है तो आपको बागवध चारत हो, और अपने अनदर की विवेक को जागरित कीजिये और जादा से ज्यादा जागरित कीजिए मधुंतर से और धाय ॹूशी न सत्वावध करें पना गुरू जी में पूछू कि क्या हम अपने भविष्य के बारे में भी जान सकते हैं? भविष्पुरान बनाया है जी उसका नाम ही भविष्पुरान पढ़िए उसमें लिखा है हम भारत थे भारत हैं हम दो भारत हैं बहुत है किसी के बाप क्यों होता है जो और नाम बदल वकातन है, हमारे अस्तित्तु को बदल तको भड़के और हम इसनातन थे, अब स Apply प्रमाण नेचे एक जरूर कहता हूं अब हम राती के विचार का आपन प्राम शुचार चाहता है तो वह अज हम कर रहे हो इसलिए इसनातन मंच देर है ब्राम्मण, चत्रीबेफ, शूद्र, सारा समाज आये और जो सानातन नाहू उकर पर आपने घर चला जाजा जहां उसका हो बहुत-बहुत बहुत यही बात कहूँगा और बहुत-बहुत धन्यवाद है कि मैं यह बात कहने दरता हैं कुछ कहने के नहीं है। वैसे इनकी बातों देंATHAN हैं जहां एक्ता है, वहां सब कुछ होगा। तो मैं अपने नाम को इसी तरह प्रचार कर दी, मेरा नाम भी एकता है, तो मैं यही कहती है, जहां एकता है, हर एक चीज आराम से हो जाएगी, एकता में रहिए, खुश रहिए, और भागवत गीता सुनने के लिए तुलसी जी के पास आईए. जे जेनेंडे, रादे, रादे.